Hello friends, welcome back to our YouTube channel. आज हम लोग इस वीडियो में हिंदी व्याकरण से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। यह वीडियो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट और हेल्पफुल है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो किस में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? उपकार में जो है उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा अर्धविराम चिन्ह है? तो कौन सा अर्धविराम चिन्ह है? तो ये हमारा जो है अर्धविराम चिन्ह है। ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा देखिए राइट हो जाएगा। क्वेश्चन हमारा क्या है, निम्नलिखित में से विराम चिन्ह नहीं है। तो विराम चिन्ह नहीं क्या होता है? अवतरण जो है नहीं होता है। वाक्यों के घटक होते हैं, तो वाक्यों के घटक कैसे होते हैं? उद्देश्य और विधेय जो है वाक्यों के घटक होते हैं। किस शब्द में आवा प्रत्यय नहीं है? तो लावा में जो है आवा प्रत्यय नहीं है। हिंदी किस भाषा परिवार की भाषा है? तो हिंदी जो है भारोपीय परिवार की भाषा है। शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए, तो शुद्ध वर्तनी कौन सी है? कृपा जो है शुद्ध वर्तनी है। निम्नलिखित में से किस शब्द में प्रत्यय लगा हुआ है? तो किस में प्रत्यय लगा है? जादूगर में प्रत्यय लगा है। क वर्ण किसके योग से बना है? तो क जो है क प्लस अ से मिलकर बना है। हिंदी भाषा का जन्म हुआ है, तो हिंदी का भाषा का जन्म किससे हुआ है? अपभ्रंश से हिंदी भाषा का जन्म हुआ है। स्पर्श व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं? तो स्पर्श व्यंजन 25 प्रकार के होते हैं। निम्न वाक्यों में से मिश्र वाक्य कौन से हैं? तो कौन से मिश्र वाक्य हैं? पहला दिया है, चोर को देखकर सिपाही पकड़ने दौड़ा, बिल्कुल गलत। सेठ जानता है कि नौकर ईमानदार है, ऑप्शन नंबर ये हमारा हमारा राइट हो जाएगा। ये हमारा कैसा है? मिश्र वाक्य है। इनमें से कौन सा विराम चिन्ह ऐसा है जो हिंदी में अंग्रेजी भाषा से नहीं लिया गया है? तो कौन सा अंग्रेजी भाषा से नहीं लिया गया है? तो पूर्ण विराम को नहीं लिया गया है। निर्वाह में प्रयुक्त उपसर्ग है, तो निर्वाह में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? निर उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। निम्न में से कौन शब्द में प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो किसमें प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? धनिक में जो है प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। यथार्थ में कौन सी संधि है? तो यथार्थ शब्द में जो है दीर्घ संधि है।
लिखित में तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तो किसमें तत्सम शब्द का चयन कीजिए? कौन? उद्यम जो है तत्सम है। भूतकाल के कितने भेद होते हैं? तो भूतकाल के छह भेद होते हैं। निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? तो किसमें अकर्मक क्रिया है? गेहूं पीस रहा है, यह हमारी जो है अकर्मक क्रिया है। इनमें से कौन सी शब्द समूहवाचक संज्ञा है? तो कौन समूहवाचक संज्ञा है? सभा जो है समूहवाचक संज्ञा है। वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन कीजिए। तो कौन सा अशुद्ध है? पहला दिया है राजा के धनुष भंग करते ही, ये सही है। दूसरे राजाओं के, ये भी सही है। वक्ष पर सांप लपेटने लगे, ये हमारा जो है गलत है। श कौन सा व्यंजन है? तो श जो है उष्म व्यंजन है। समुद्र मंथन करना का अर्थ है, तो समुद्र मंथन करने का अर्थ क्या होता है? कठिन परिश्रम करना। निम्नलिखित में से कौन सा अल्प विराम चिन्ह है? तो यह हमारा जो है अल्प विराम चिन्ह है। जस दूल्हा तस बनी बारात का अर्थ है, तो इसका अर्थ क्या होता है? सभी साथी एक ही जैसे होना इसका अर्थ होता है। निम्न वाक्यों में से संयुक्त वाक्य कौन सा है? तो कौन सा संयुक्त वाक्य है? पहला दिया है रूपा चाहती है कि वह नौकरी करे, यह नहीं है। गीता जिस घर में रहती है बहुत गंदा है, यह भी गलत है। वह खाना खाकर सो गया, तो ये हमारा क्या है? यह भी गलत है। उसने खाना खाया और सो गया, यह हमारा संयुक्त वाक्य है। किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो उपकार में जो है उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। अरे उसने तो कमाल कर दिया वाक्य है, तो यह कैसा वाक्य है? विस्मय बोधक वाक्य है। बहाव शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है? तो बहाव में जो है आओ प्रत्यय जुड़ा है। पाठशाला किस प्रकार का शब्द है? तो पाठशाला जो है यौगिक शब्द है। में से अपादान कारक की विभक्ति क्या है? तो अपादान कारक की विभक्ति क्या होती है? कर्ता ने कर्म को करण से द्वारा संपादन के लिए अपादान से अलग होने के अर्थ में। ऑप्शन देखिए ये हो जाएगा सी, से अलग होने के अर्थ में। क्वेश्चन क्या है? वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन कीजिए। तो कौन सा अशुद्ध है? पहला दिया है तुम कक्षा में आते हो, यह हमारा शुद्ध है। कोई त्रुटि नहीं, यह भी शुद्ध है। साथ क्यों नहीं लाते, यह भी शुद्ध है। तो तुम्हारी पुस्तक, यह हमारा जो है अशुद्ध वाक्य है। पवित्र में प्रयुक्त संधि का नाम है, तो पवित्र में किस संधि का प्रयोग किया गया है? अयादि संधि का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? इनमें से किस शब्द में वर्ण संबंध अशुद्ध है? तो कौन सा अशुद्ध है? अनुकूल में जो है अशुद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उसने कहा कि मैं घर जाऊंगा वाक्य है, तो यह कैसा वाक्य है? यह एक जो है मिश्र वाक्य है।
निम्नलिखित मिश्र वाक्यों में से कौन सा विशेषण उपवाक्य है? तो कौन सा विशेषण उपवाक्य है? पहला दिया है, मैं चाहता हूँ कि आप यहीं रहें, यह नहीं है। जब मैं स्टेशन पहुंचा तभी ट्रेन आई, यह भी नहीं है। कहता हूँ कि तुम भोपाल जाओ, यह भी नहीं है। लखनऊ तो उत्तर प्रदेश की राजधानी है, एक ऐतिहासिक नगर है, यह हमारा जो है कैसा है? विशेषण उपवाक्य है। नेक्स्ट हमारा है, इनमें से कौन सा शब्द समूहवाचक प्रत्यय नहीं है? तो कौन सा समूहवाचक प्रत्यय नहीं है? प्रेस जो है समूहवाचक प्रत्यय नहीं है। विरोध करना के लिए सही मुहावरा है, तो विरोध करना के लिए सही मुहावरा कौन सा है? सिर उठाना जो है सही है। इनमें से किस शब्द में चंद्रबिंदु संबंधी अशुद्धियां हैं? तो किसमें चंद्रबिंदु संबंधी अशुद्धि है? अंगना सही है, दांत भी सही है, चांद भी सही है, पहुंच जो है गलत है। क्या है? उष्म और संयुक्त के प्रकार है, यह जो है व्यंजन के प्रकार है। इनमें से योजक चिन्ह कौन सा है? तो इसको हम लोग योजक चिन्ह कहते हैं। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तो वर्षा जो है क्या है? तत्सम शब्द है। शब्द में उपसर्ग नहीं है, तो ओढ़ने में जो है ओढ़ना शब्द में उपसर्ग नहीं है। अगला प्रश्न क्या है? पुरोहित में उपसर्ग है, तो पुरोहित में कौन सा उपसर्ग है? पुरह जो है उपसर्ग है। इनमें से किस शब्द में लिंग प्रत्यय संबंधी अशुद्धियां हैं? तो किसमें लिंग प्रत्यय संबंधी अशुद्धियां हैं? नारी शब्द में जो है लिंग प्रत्यय संबंधी अशुद्धि है। नाश कर देना के लिए सही मुहावरा है, तो नाश कर देना के लिए सही मुहावरा क्या है? पानी भरना जो है नाश कर देना। बेइंसाफी में प्रयुक्त उपसर्ग है, तो बेइंसाफी में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त है? बे उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। इनमें से कौन सी शब्द पुल्लिंग है? तो कौन सा शब्द पुल्लिंग है? गिलास हमारा क्या है? पुल्लिंग है। प्रश्न हमारा क्या है? चिरायु शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है, तो चिरायु शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? चिर उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। क्वेश्चन क्या है? किस शब्द की रचना प्रत्यय से हुई है? तो अभियोग की नहीं, अपमान की नहीं, व्यायाम की नहीं, इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। प्रश्न हमारा क्या है? इनमें से कौन सी जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनाया गया है? तो किसको जातिवाचक से भाववाचक बनाया गया है? तो बुढ़ापा को जो है जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनाया गया है।